Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ChocolateBrownie की रेसिपी, जिसे हम बनाने वाले हैं माइक्रोवेव में, और ये बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है 200 ग्राम मैदा। यदि आप ग्राम से मेज़रमेंट नहीं कर पाते हैं तो आप कप ले लीजिए और कोई भी कप में दो कप मैदा डाल लीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर हाफ कप लिया है कोको पाउडर और ये ग्राम से ट्वेंटी फाइव ग्राम्स है। इसको अच्छे से छान लेते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेते हैं सॉल्ट। तो बहुत थोड़ा सा ही सॉल्ट इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। तो डेढ़ चम्मच करीब हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। बेकिंग पाउडर के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। तो आधा चम्मच हमने इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर दिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से छान लेंगे। ये देखिए, ये तैयार हो चुका है। अब इसको हम रख देते हैं साइड में। उसके बाद हम ले लेते हैं, यहाँ पर मैंने लिया है डार्क चॉकलेट। तो 200 ग्राम डार्क चॉकलेट और 50 ग्राम बटर डाल के इसको मैंने मेल्ट कर लिया है इस तरह से। इससे जो हमारी चॉकलेट की brownie बनेगी बहुत ही टेस्टी बनती है। उसके बाद हम आ जाते हैं माइक्रोवेव की तरफ। तो यहाँ माइक्रोवेव को कर लेते हैं प्रीहीट। तो यहाँ पर मैंने सेट किया है कन्वेक्शन मोड। ये देखिए कन्वेक्शन मोड, स्टार्ट के बटन को प्रेस किया। अब इसकी डिग्री सेट कर लेते हैं, तो 180 डिग्री सेट कर लेते हैं। यहाँ पे स्टार्ट के बटन को दो बार टैप किया और जो माइक्रोवेव है वो प्रीहीट होना स्टार्ट हो गया। जब तक माइक्रोवेव प्रीहीट होता है हम केक का बैटर तैयार कर लेते हैं, अपनी brownie का बैटर। तो अब हम यहाँ पर लिया है फोर एग्स, तो इसको हम बीट करेंगे। यदि आप Eggless brownie खाना चाहते हैं, एग का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, तो मैंने ऑनलाइन माइक्रोवेव क्लास में Eggless brownie की रेसिपी शेयर की हुई है, तो मैं उसका लिंक दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसके बाद मैंने यहाँ पर 125 ग्राम शुगर ऐड करी है उस और इसे मैं बीटर से एक दो मिनट के लिए अच्छी तरह से बीट करूँगी, जिससे कि अच्छी तरह से शक्कर और अंडा अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। यदि आपके पास बीटर नहीं है तो आप हैंड मिक्सर से इसे तीन से चार मिनट के लिए बीट करिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर पचहत्तर ग्राम बटर और पच्चीस एम एल ऑयल लिया है और इन सारी चीज़ों को भी अब हम अच्छी तरह से बीटर की सहायता से अच्छी तरह से बीट कर लेंगे, जिससे कि ये थोड़ा सा फ्लफी और एरी हो जाएगा। ये देखिए कितना झाग आ चुका है, आप देख सकते हैं कितना सारा झाग आ चुका है। थोड़ी देर में इसे और बीट करूँगी। और यदि आप हैंड मिक्सर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ी आपको अपने हाथों को तेज़ गति से चलाना पड़ेगा और उसको अच्छी तरह से फेंटना पड़ेगा, तभी जो आपकी ChocolateBrownie होती है बहुत अच्छी तरह से बनती है। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से इसको देखिए कितना एरी और फ्लफी होता जा रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉकलेट, जिसे कि हमने मेल्ट करके रखी हुई है। यदि आपके पास डार्क चॉकलेट नहीं है तो नॉर्मल कोई भी चॉकलेट आप ले सकते हैं और उसे मेल्ट कर सकते हैं। मैंने इसे माइक्रोवेव में एक मिनट के लिए रखा था तो ये मेल्ट हो चुकी है। यदि आप माइक्रोवेव में नहीं करना आता है तो आप गैस पे डबल बॉयलर पर इसे मेल्ट कर सकते हैं।
अब मैं इस चॉकलेट को भी इसमें अच्छी तरह से बीटर की सहायता से मिला दूंगी। इससे ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिल जाती हैं और जो हमारी brownie होती है बहुत ही अच्छी बनती है। तो देख सकते हैं कि जो चॉकलेट है वो बैटर में अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। और अब हमने जो छान के रखा था मैदा उसको ऐड कर लेते हैं। तो धीरे धीरे करके सारा मैदा ऐड कर लेंगे हम। उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को मिला देंगे। पहले हमें हाथों से ही अच्छे से मिलाना है, उसके बाद हम इसे बीटर से भी एक बार मिला देंगे। पहले हम एक चम्मच से ही उसको अच्छी तरह से मिला देंगे। इससे क्या होता है, बीटर पे ज़्यादा जोर नहीं पड़ता है, नहीं तो फिर क्या है, जब हम ChocolateBrownie बनाते हैं तो उसका जो बैटर होता है थोड़ा सा चिकचिका होता है, थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का होता है, तो बीटर में बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है। इसलिए पहले हम इसे चम्मच से मिला लेंगे। अब हम थोड़ा सा मिल्क ऐड करेंगे। यहाँ मैंने आधा कप करीब मिल्क ऐड किया है। तो थोड़ा थोड़ा करके मिल्क ऐड करते जाएंगे और इसका बैटर अच्छे से तैयार कर लेंगे, क्योंकि अभी जो बैटर है काफ़ी गाढ़ा है। तो थोड़ा सा हम जैसे केक का बैटर होता है ना वैसा कर लेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। यहाँ पर मैंने आधा कप दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध ऐड करती जा रही हूँ और इसके बैटर तैयार कर लेते हैं हम। बस बहुत ज़्यादा लिक्विडी नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर जो आपकी ChocolateBrownie बनेगी वो अच्छी नहीं बनेगी। आपका आप देख सकते हैं कि मेरा ये बैटर कैसा है, वैसे ही आपका ये बैटर रहना चाहिए। ये देखिए इस तरह से आपका बैटर होना चाहिए। तो पूरा मैंने आधा कप इसमें जो दूध लिया था वो पूरा मैंने इसमें ऐड कर लिया है और जो हमारा बैटर है अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसको बीटर से थोड़ी देर के लिए बीट कर लेते हैं और उसके पहले हम इसमें ऐड कर लेते हैं वनीला एसेंस। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच वनीला एसेंस ऐड कर लिया है और अब मैं बीटर लूँगी और उससे इसको बीट करूँगी। तो अब यहाँ देखिए, अब मैं बीटर को नहीं घुमा रही हूँ। जो बर्तन है हमारा, जो पॉट है केक के बैटर का, ये इसका ChocolateBrownie के बैटर का, उसको मैं घुमा रही हूँ कि इससे हमारे जो बीटर होता है उसमें जोर नहीं पड़ता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से हमारा ChocolateBrownie का जो बैटर है वो तैयार हो चुका है। और ये अब ये ले लिया है मैंने टिन और इस पर मैंने आप देख सकते हैं बटर पेपर बिछा के रखा है। हमेशा ChocolateBrownie बनाने के लिए आपको बटर पेपर ज़रूर लगेगा, नहीं तो वो नीचे से चिपक जाती है, क्योंकि जो ChocolateBrownie होता है उसका जो बैटर होता है थोड़ा सा चिपचिपा होता है, इसलिए आप बटर पेपर नीचे ज़रूर से ही बिछाइएगा, इससे निकल भी अच्छी तरह से जाती है। अब मैं इसको अच्छी तरह से इस तरह से फैला देती हूँ, इक्वल कर लेते हैं और इसको अब थोड़ा सा हम टैप कर लेंगे, जिससे जो भी इसमें बबल्स वगैरह होंगे वो निकल जाएंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े से चॉप्ड, हाँ ये देखिए चॉप्ड थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं, जिसमें हैं अखरोट हैं और चॉकलेट भी मैं इसमें ऐड करूँगी। ये कटी हुई चॉकलेट्स है, डार्क चॉकलेट है, तो वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इससे जो ऊपर हमारी जो हमारा brownie कुक होगी ना, तो फिर वो ऊपर ऊपर से आ, अच्छी तरह से जब ये चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी तो वो अच्छा से एक लिक्विड सा टेस्ट आता है, जिससे बहुत ही अच्छी लगती है brownie. तो अब मैं इसे केक के बैटर से इस चॉकलेट को थोड़ा सा इस तरह से ढक दूंगी, नहीं तो चॉकलेट जल जाएगी। तो ऊपर से आपको इस तरह से करके जो केक के बैटर से है चॉकलेट को इस तरह से ढक देना है। ये देखिए इस तरह से पूरे मैं जहाँ आपको केक के बैटर को थोड़ा थोड़ा करके चॉकलेट को पूरा कवर कर देना है। अब मैंने यहाँ पे लिए हैं आलमंड और थोड़े से अखरोट लिए हैं, तो उसको मैं ऊपर से इस तरह से डेकोरेट कर लेती हूँ। ये देखिए हमारा तैयार हो चुका है brownie का बैटर। और अब इसे चलते हैं माइक्रोवेव की तरफ, क्योंकि माइक्रोवेव भी प्रीहीट हो चुका है। तो अब हम रख देते हैं अपनी brownie को और इसे बेक करने के लिए। तो अब इसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैं इसका टाइम सेट कर रही हूँ। तो आप स्क्रीन पे, माइक्रोवेव की स्क्रीन पे देखिए कि मैं कितना टाइम सेट करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने टाइम सेट किया है फोर्टी मिनट्स, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कभी-कभी आपका बैटर कोई पतला हो सकता है, तो आप यहाँ पर कभी भी, जैसे मैंने फोर्टी मिनट्स का टाइम सेट किया है तो फोर्टी मिनट्स के एक दो मिनट पहले आप इसे चेक ज़रूर कर लिए, कर लेना कि आपका जो brownie है वो कुक हो गई है कि नहीं। मेरी जो brownie थी वो फोर्टी मिनट्स में कुक हो चुकी थी, लेकिन आपको थोड़ा बहुत कम ज़्यादा टाइम लग सकता है, क्योंकि माइक्रोवेव का अगर नया माइक्रोवेव है तो उसकी हीट जल्दी हो जाती है, तो जल्दी भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम इसको फोर्टी मिनट्स लग जा लग जाते हैं। तो आप एक बार फोर्टी मिनट्स होने के एक दो मिनट पहले इसे चेक कर लीजिएगा। यदि आपकी brownie कुक नहीं होती है तो उसे एक बार फिर से रख के थोड़ा सा पाँच दस मिनट का टाइम और आप बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो ChocolateBrownie है वो बन के तैयार हो चुकी है और कितनी अच्छी तरह से लुक हो आया है इसका, कितनी अच्छी तरह से इसका फ्लफी भी हुई है। ये बहुत ही अंदर से ना जैसे केक होता है वैसी केक ही होती है, लेकिन जो ऊपर से इसकी जो चॉकलेट मेल्ट होती है वो गुई होती है, तो इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब मैं देखिए इस तरह से आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे आप देख लीजिए मैंने डाल के देखा है एक स्क्वेयर्स को, ये देखो क्लीन निकला है, मतलब जो हमारी ChocolateBrownie है वो बन के बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुई है। अब इसे हम थोड़ा सा दस से पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। उसके बाद इसको हम निकालेंगे क्योंकि ये अभी बहुत गर्म है, तो इसे हम फिफ्टीन मिनट्स के लिए ठंडा होने देते हैं। फ्रेंड्स फिफ्टीन मिनट्स हो चुके थे। अब हम अपनी brownie को डिमोल्ड कर लेते हैं। तो बटर पेपर लगाया था, इससे जो आसानी से डिमोल्ड भी हो जाती है और नीचे जो टिन में है वो चिपकती भी नहीं है। तो मैं इसको साइड से पहले इस तरह से थोड़ा सा चाकू की सहायता से इस तरह से निकाल लेती हूँ। उसके बाद मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये हो गया है। अब मैं एक प्लेट ले लेती हूँ और उसमें हम इसको डिमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए बटर पेपर इस तरह से निकल जाता है तो बहुत अच्छी तरह से वो निकल आती है। देखिए बिल्कुल नहीं चिपकती है। तो अब इसको बटर पेपर को भी हम हटा देते हैं। उसके बाद अपनी जो brownie है उसको कट करके भी दिखाएंगे। तो ये देखिए, तो आज की ये रेसिपी कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कुछ भी आप लोगों को यदि प्रॉब्लम होती है तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और Eggless brownie की रेसिपी का जो link है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, तो आप यदि Eggless brownie बनाना चाहते हैं तो वहाँ पर इसकी रेसिपी को आप देख सकते हैं। तो अब मैंने इसको brownie को सीधा भी कर दिया है दूसरी प्लेट में, ये देखिए। और अब हम इसको कट भी कर लेते हैं और फिर देखते हैं कि ये अंदर से किस तरह से तैयार हुई है।
तो मैं एक चाकू ले लेती हूँ और उसको कट कर लेती हूँ। और ये और ये आप इसे फ्रिज में रख के 10 से 15 दिन के लिए आराम से खा सकते हैं, क्योंकि इसमें जो एग डला है, साथ में हमने जो इसमें चॉकलेट डाली है, इससे जो brownie होती है उसकी लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है। तो आप इसे 10 से 15 दिन के लिए भी यदि फ्रिज में रख कर आप इसे खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खा सकते हैं, इसके टेस्ट में बिल्कुल भी कोई अंतर नहीं आता है। तो ये देखिए मैंने इस तरह से काट लिया है और अब मैं आप लोगों को एक brownie का जो पीस है उसको उठा के भी दिखा देती हूँ कि किस तरह से जो हमारी brownie बन के तैयार हुई है। काटने में तो मुझे बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही अच्छी लग रही थी, क्योंकि जो चॉकलेट है ना वो इसको बहुत ही अच्छे से एरी और बहुत ही अच्छे से अंदर से भी देखती कितना डार्क शेड आया है। और आप देख सकते हैं जो चॉकलेट है ऊपर से ये मेल्ट हुई है और अंदर से कितनी एरी है और ऊपर से जो चॉकलेट हुई मेल्ट होके आई है। तो ये देखिए कितनी बहुत ही अच्छी बनी हुई है हमारी ChocolateBrownie. तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की ये रेसिपी कैसी लगी है और इस जो आज की जो मेरी रेसिपी है उसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये रही हमारी ChocolateBrownie, इसका आ गया है लास्ट लुक। तो मिलती हूँ आप लोगों से मैं नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। यदि चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी है आज की रेसिपी। और सब्सक्राइब करना और बेल के जो बटन होती है उसको प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसी बहुत सी अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much watching my video. Bye bye.